नमस्कार, स्वागत है आपका jansandesh times में। मैं हूँ किरण। कहते हैं कि बच्चे मन के सच्चे होते हैं और हर माता-पिता के लिए ईश्वर का दिया सबसे बड़ा उपहार होते हैं। आज बाल दिवस है। इस दिवस को मनाने के पीछे सबसे बड़ी प्रेरणा भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का बच्चों के लिए बहुत ज्यादा प्रेम और लगाव है। बच्चों के अधिकारों, देखभाल और शिक्षा के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए पूरे देश में बाल दिवस 14 नवंबर को मनाया जाता है। आइए सबसे पहले हम आपको पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में बताते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर अठारह को हुआ था। वे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे जिन्होंने सबसे लंबे कार्यकाल तक प्रधानमंत्री के रूप में भारत का नेतृत्व किया था। वे शांति और समृद्धता के सबसे बड़े समर्थक थे। उनका जन्मदिन भारत में एक त्योहार की तरह मनाया जाता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू को सिर्फ उनके राजनीतिक कैरियर के लिए ही नहीं बल्कि बच्चों के बीच प्रसिद्धि के लिए भी जाना जाता है। वे बच्चों से इतना प्यार करते थे जितना कि लाल रंग के गुलाब से। अब आपको बताते हैं कि भारत में बाल दिवस 14 नवंबर को ही क्यों मनाया जाता है। भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को बच्चे प्यार से चाचा नेहरू कहकर बुलाते थे क्योंकि वे उनका सम्मान और प्यार करते थे। चाचा नेहरू का भी बच्चों के प्रति काफी लगाव था और वो हमेशा उनके बीच में ही रहना पसंद करते थे। भारत की आजादी के बाद बच्चों और युवाओं के लिए पंडित नेहरू ने काफी अच्छे काम किए। जब वे प्रधानमंत्री बने तो उनकी पहली प्राथमिकता बच्चों की शिक्षा ही थी। युवाओं के विकास और रोजगार को बढ़ावा देने के लिए भारत में उन्होंने विभिन्न शैक्षिक संस्थानों जैसे भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान और भारतीय प्रबंधन संस्थान की स्थापना की और देश को आधुनिक बनाने में अहम भूमिका निभाई। उन्होंने पंचवर्षीय योजनाओं का शुभारंभ कर भारत में उद्योग के लिए एक नए युग की शुरुआत की। बच्चों के लिए निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा, भारत में कुपोषण से बचाने के लिए स्कूलों में दूध सहित मुफ्त भोजन को भी उन्होंने शामिल किया था। चाचा नेहरू का कहना था कि बच्चे ही देश का उज्जवल भविष्य हैं। केवल सही शिक्षा, देखभाल और प्रगति के रास्ते पर उनको चलाकर एक नया जीवन दिया जा सकता है। इसीलिए पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के बाद उनको सम्मान देने के लिए भारत में उनके जन्मदिन की तिथि यानी 14 नवंबर को बाल दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आजादी के बाद और 1964 से पहले तक भारत में बाल दिवस 20 नवंबर को मनाया जाता था? ऐसा क्यों? आइए आपको बताते हैं। साल 1925 में बाल दिवस की नींव रखी गई थी। उन्नीस सौ तिरपन में इसको दुनिया भर में मान्यता मिल गई। 20 नवंबर को संयुक्त राष्ट्र ने बाल दिवस मनाने की घोषणा की। इसी के कारण भारत में भी 20 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाने लगा। लेकिन कई देशों में ये अलग-अलग दिन भी मनाया जाता है, जैसे कि 1950 से बाल संरक्षण दिवस, एक जून को मनाया जाता है, पर कई देशों में बाल दिवस के रूप में भी इसे मनाया जाता है, जिसे वर्ल्ड children day कहते हैं। भारत में आज़ादी के बाद पहला बाल दिवस साल उन्नीस सौ उनसठ में मनाया गया था, लेकिन साल 1964 में पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु होने के बाद 20 नवंबर को बदलकर उनके जन्मदिन यानी 14 नवंबर को बाल दिवस के रूप में बदल दिया गया। आज भी दुनिया में कई देश बाल दिवस 20 नवंबर को ही मनाते हैं। ये दिन बच्चों के बेहतर भविष्य और उनकी मूल जरूरतों को पूरा करने की याद दिलाता है और साथ ही देश के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू के योगदान, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में उपलब्धि और शांति प्रयासों के लिए उनको सम्मान देने के उद्देश्य से 14 नवंबर को बाल दिवस के रूप में भारत में मनाया जाता है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि भारत में बाल दिवस 14 नवंबर को ही क्यों मनाया जाता है और दुनिया इसे कब कब मनाती है, साथ ही किस तरह से भारत में इस दिन को मनाया जाता है। ऐसी ही तमाम जानकारियों, खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए jansandesh times के साथ।